जदयू पार्टी की अब अंतिम सांसें हुई शुरू। जदयू में कुछ भी ऑल is well नहीं है। राष्ट्रीय अध्यक्ष lalan singh के इस्तीफे की चर्चा हुई शुरू। क्या होगा 29 दिसंबर को बड़ा जादू? JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष lalan singh के इस्तीफे की चर्चा मंगलवार यानी कि 26 दिसंबर से ही सामने आने लगी थी, जिसके कारण सियासी गलियारे में कई तरह की बातें होने लगी। मीडिया में ललन के इस्तीफे की चल रही खबर को bihar सरकार के मंत्री और JDU विजय कुमार चौधरी ने गलत बताया था। JDU कोटे के मंत्री vijay chaudhary ने कहा कि पार्टी कार्यालय से ऐसी कोई जानकारी नहीं है, न ऐसी कोई चर्चा चल रही है, लेकिन अब एक बार फिर से इस खबर ने जोर पकड़ लिया है। राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस ने कहा कि जदयू अध्यक्ष lalan singh के इस्तीफे की अफवाह से स्पष्ट हो चुका है कि जदयू में कुछ भी ऑल is well नहीं है। nitish kumar के नेतृत्व वाली जदयू एक डूबता हुआ जहाज है। पशुपति कुमार पारस ने दावा किया है कि खरमास माह में नई दिल्ली में होने वाली पार्टी की बैठक के दिन जदयू में बड़ा विभाजन हो जाएगा। पारस ने कहा कि जदयू अब अंतिम सांसें ले रही है। नीतीश की पार्टी के सांसदों और विधायकों में बगावत की स्थिति बनी हुई है। nitish kumar को lalan singh के नेतृत्व में 29 दिसंबर को ही दिल्ली में बड़ी बगावत का सामना करना पड़ सकता है। उन्होंने कहा कि bihar में राजद के साथ मिलकर सरकार बनाने के बाद nitish kumar की कार्यशैली और संवाद शैली में जो बड़ा बदलाव हुआ और जिस तरह उनकी लोकप्रियता पूरी तरह से खत्म हुई, उससे कोई भी सांसद और विधायक उनके साथ बने रहने का जोखिम उठाना नहीं चाहता है। उन्होंने दावा किया कि 2024 के लोकसभा चुनाव की घोषणा होने से पहले ही जदयू के कई सांसद, विधायक और उनके बड़े नेता भाजपा या एनडीए या अन्य पार्टियों का दामन थाम सकते हैं। इससे पहले bihar में जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन सिंह उर्फ lalan singh के इस्तीफे की मंगलवार को दिन भर अफवाह उड़ती रही। हालांकि बाद में bihar के मंत्री विजय कुमार चौधरी मीडिया के सामने आए और इस्तीफे की खबरों का खंडन किया। मंत्री चौधरी ने साफ लहजे में इस अफवाह के लिए पत्रकारों को ही जिम्मेदार ठहरा दिया और कहा कि इस्तीफे जैसी कोई खबर उन तक या जदयू कार्यालय तक नहीं पहुंची है। चौधरी ने पत्रकारों से कहा, आप लोग जो चाहते हैं वही खबर चलाते हैं और फिर वापस भी ले लेते हैं।